दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग रिव्यू कर रहे हैं Bajaj Dominar 400 का। बजाज कंपनी की एक ऐसी बाइक है जो कि बहुत अच्छा अच्छे डिस्प्लेसमेंट के साथ आती है और साथ ही साथ ये एक टूरर बाइक के सेगमेंट में अपना एक अच्छा नाम कर रही है। अगर एक लंबी दूरी तय करनी हो, जैसे कि आपको लेह लद्दाख वगैरह जाना हो या फिर एक लंबी दूरी पर जाना हो, तो आप इस बाइक को कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें इसी तरह इस कंपनी ने इस बाइक को डिज़ाइन किया है कि आपको जो है सीटिंग कंफर्ट काफ़ी बेहतर मिलेगा। आप जब लंबी दूरी तय करेंगे तो आपको काफ़ी कंफर्ट मिलेगा, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं आज की इस वीडियो में इसके बारे में वो सारी चीज़ आपको बताऊंगा जो आपके लिए बेहद ज़रूरी है। फटाफट बताऊंगा, ज़्यादा लेट नहीं करूंगा। पहले जानिए इसका प्राइस जो कि है दो लाख तेईस हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये, two lakh twenty three thousand five hundred thirty eight rupees complete आपको मिलेगी। दो लाख सत्तर हज़ार से दो लाख बहत्तर हज़ार, two lakh seventy thousand to two lakh seventy two thousand में ये कंप्लीट ऑन रोड आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेहनत लगती है, आपके लिए वीडियो बनाता हूँ मैं। आगे बढ़ते हैं, इसका सस्पेंशन मैं फटाक से आपको बता दूँ। आगे मिलता है यूएसडी फॉर टेलीस्कोपिक 43 mm और इसमें 135 mm का ट्रैवल मिलेगा। पीछे आपको multi step adjustable monoshock with nitrox suspension मिलेगा। सस्पेंशन क्वालिटी को लेकर कंपनी का दावा है कि अगर आप जो है अगर इसको खंडहर जैसी जगहों पे भी चलाते हैं तो ये आपको बेहतरीन सस्पेंशन क्वालिटी प्रोवाइड करेगी ये बाइक, ठीक है। आगे आपको डिस्क मिलता है 320 mm का, पीछे आपको डिस्क मिलता है 230 mm का और दोनों में आपको एबीएस की चैन मिलेगी, मतलब इसमें डुअल चैनल एबीएस है, तो ब्रेकिंग बहुत कमाल की होने वाली है। और कंपनी का दावा है कि आप बहुत कम समय में इसको आ, मतलब हंड्रेड टू जीरो अगर आपको लाना है तो आपको बहुत कम समय लगेगा और आप ब्रेक का इस्तेमाल करके इसकी जो कंट्रोलिंग है वो भी काबिल तारीफ़ है। इसमें टायर्स जो लगे हुए हैं वो भी बहुत बढ़िया हैं। आगे वन टेन बाई सेवेंटी और पीछे वन फिफ्टी बाई सिक्सटी का टायर लगा हुआ है और सेवेंटीन यानी सत्रह इंच के इसमें रेडियल ट्यूबलेस टायर कंपनी लगाकर आपको देती है। इस बाइक में माइलेज जो आपको मिलेगा वो पच्चीस का माइलेज सिटी में मिलेगा और सिटी से बाहर अगर आप हाईवे वगैरह पे चलाते हैं तो आप पच्चीस के ऊपर का माइलेज निकाल सकते हैं अगर आपकी राइडिंग क्वालिटी बेहतर है तो। इस बाइक में आपको मिलता है स्लीपर क्लच, जिससे आप डाउन शिफ्टिंग यानी कि तीसरे चौथे पाँचवें छठवें गियर से अगर आप पहले या दूसरे गियर पर आना चाहें तो आराम से आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी तरह का कोई जर्क नहीं मिलेगा। आप इसका डिस्प्ले देखिए, मीटर कंसोल जो कि फुली एलसीडी डिस्प्ले मिलता है, जिसमें इन्फॉर्मेशन भर भर के दे रखी है। ओडोमीटर हो या ट्रिप मीटर हो या फिर time indicator, gear shifting indicator या कुछ भी हो, सारी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती है। उसी के जस्ट नीचे आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जिससे आप चलते बाइक पे अपने फ़ोन वगैरह को चार्ज कर सकते हैं। और ये अच्छे संकेत हैं, आप अपने फ़ोन को आगे की तरफ होल्ड कर दीजिए, आगे की तरफ आप लगा दीजिए और मोबाइल को चार्जिंग में लगा दीजिए, नेविगेशन ऑन करिए और निकल जाइए अपने रास्ते पर, अपने सफ़र पर, अपनी मंजिल पर। और उसके जस्ट नीचे फ्यूल टैंक पे भी आपको एक छोटा सा कंसोल मिलता है, जिसमें गियर शिफ्टिंग इंडिकेटर और टाइम वगैरह ये सारी चीज़ आपको वहाँ पे मिलती है। अब इसकी जो पोजीशनिंग है वो मुझे उतनी पसंद नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं। इसमें फ्यूल टैंक जो आपको मिलता है तेरह लीटर का मिलता है। एक लंबी दूरी आप तय कर पाएंगे अगर आप इसका फ्यूल टैंक फुल करवा लेते हैं तो। साथ ही साथ इसमें जितनी भी चीज़ें आपको मिल रही हैं जो आप देखेंगे, एक बड़ा सा वाइज़र मिल रहा है फ्रंट में, बड़ा सा विंडशील्ड मिल रहा है, हैंड गार्ड मिल रहा है, इंजन बेस प्लेट मिल रहा है, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल रहा है, लेग गार्ड मिल रहा है और कैरियर भी पीछे लगा हुआ देखने को आपको मिल रहा है। ये सारी चीज़ें कंपनी फिटेड हैं, ये मत सोचिएगा कि ये सारी चीज़ें आपको अलग से लगवानी पड़ेंगी, ये सब कंपनी आपको लगा कर देगी। लेकिन जो उनका प्राइस है वो ऑलरेडी कंपनी ने एक्स शोरूम प्राइस में ऐड कर लिया है, इसलिए आप छोड़िएगा नहीं। ऐसा मत करिए कि लेने के बाद ये सारी चीज़ें निकलवाएंगे तो आपको पैसा वापस हो जाएगा, ऐसा कुछ भी अपने दिमाग में मत रखिएगा। जितना पैसा कंपनी ने एक्स शोरूम प्राइस दे रखा है उतना ही पैसा कंपनी लेगी। अब आप इनको लेना है या नहीं लेना है ये आप डिसाइड करेंगे। तो Bajaj Dominar 400 का नया मॉडल जो इस समय स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, इसका हो गया कंप्लीट रिव्यू, जिसमें मैंने सारी चीज़ आपको बता दी। इसमें दो कलर अरोरा ग्रीन और चारकोल ब्लैक, दो कलर मिलते हैं। इस समय आप चारकोल ब्लैक देख रहे हैं। मिलेंगे अब अगले वीडियो में। अगर आपके कोई डाउट है तो कमेंट करिए, और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करिए, या किसी बाइक से इसका कंपेरिजन चाहिए तो वो भी आप कमेंट करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, रखिएगा अपना ध्यान। जय हिंद, जय भारत।